हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में, ऐसे कंपनीज के बारे में जो कि हम कह सकते हैं कि थोड़ा मतलब इनके बारे में ज़्यादा बातचीत नहीं होती है। अभी देखा गया तो इसका अर्थ ये नहीं कि ये कंपनियां ख़राब है करके, ये भी कंपनियां अच्छी है, हाँ, बट कुछ कंपनीज़ के साथ या फिर कुछ सेक्टर्स के साथ कुछ हादसे होते हुए देखने को मिले थे। ठीक है, हादसा होना मतलब क्या कि हाँ, कुछ ऐसी खबर आ गई जिसके चलते वो सेक्टर अच्छा कर रहा था बट सडनली वो डाउन हो गया। मैं यस मैं इंटायर सेक्टर की बात कर रहा हूँ, इंडिविजुअल स्टॉक्स की नहीं बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए अभी एक एक स्टॉक को हम लोग यहाँ पे कवर कर लेते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप चाहो तो इन कंपनीज को भी स्टडी कर लेना, ये कोई ख़राब कंपनियाँ नहीं है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करेंगे A U small finance bank. Yes दोस्तों, स्मॉल फाइनेंस बैंक की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, अभी धीमे धीमे स्मॉल फाइनेंस बैंक हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। पहले अगर देखा गया तो A U small finance bank ये पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक था शेयर बाजार की बात करें तो। फिर उसके बाद इक्विटास की बात करें, सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस की बात करें और एक दो स्मॉल फाइनेंस बैंक की हम लोग को एंट्री होती हुई देखने को यहाँ पे मिली थी। So A U small finance bank इसके पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि अगर आप बैंकिंग में अगर जाना चाहते हो, ठीक है, तो आप H D F C bank, then Kotak Mahindra bank, then I C I C I bank, ये बड़े बैंक में इन तीन बैंक को चाहो तो स्टडी कर सकते हो। एंड स्मॉल मतलब स्मॉल फाइनेंस बैंक में जाना है तो A U small finance bank and सरकारी बैंक में जाना ही है तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये पांच को हम लोग स्टडी यहाँ पे करते थे। अभी कोटक की बात करें तो इसकी कहानी थोड़ी सी अटकी हुई है, उदय कोटक जी का रिप्लेसमेंट कौन रहेगा वो देखने वाली बात रहेगी, तो उसको हटा के आप चाहो तो I D F C first bank को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। ये पॉइंट को हम लोगों ने इसके पहले भी कवर यहाँ पे किया था। So A U small finance bank पहले भी हम लोग स्टडी करते थे, बीच में हम लोग को बोनस प्लेट होते हुए देखने को मिला। अगर आप मेरे पुराने वीडियोस को देखोगे तो ये मत सोचना कि क्रैश हुआ है करके, कोई क्रैश नहीं हुआ है, कॉर्पोरेट एक्शन यहाँ पे मिला है। अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप देख सकते हो यस, स्टॉक टॉप लेवल पे देखने को मिल रहा है। हाँ, बीच में कोविड के वक्त तो ज़बरदस्त क्रैश हुआ था, आप यहाँ पे देख सकते हैं कोविड के वक्त तो बहुत सारे स्टॉक्स क्रैश हुए थे, बट हाँ ये कंपनी कैसे है, रिस्की है, छोटी कंपनी है ना, स्मॉल फाइनेंस बैंक नाम से ही सब कुछ पता चल जाता है। सो पचास हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है इसका। सो आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो, इंटरेस्टिंग टाइप की कंपनी है। एंड अगर देखा गया तो हाँ, ये बहुत सारे लोग सवाल पूछते रहते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो देखिए दोस्तों ये जो बैंक का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न होता है ना, ये कम ही होता है, पच्चीस छब्बीस परसेंट के आसपास ही प्रमोटर अपना स्टेक रख सकते हैं बैंकिंग में, बाकी आपको पब्लिक के हिसाब से ही देना पड़ता है, मतलब इंस्टीट्यूशंस वहाँ पे खरीदने के लिए आएंगे एंड बाकी पब्लिक के पास। सो ये पॉइंट आपको पता है यहाँ पे होना चाहिए। सो ठीक है, ये था पहला stock A U small finance bank, आप चाहो तो इसको कंसिडर कर सकते हो। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों Muthoot finance. Yes, Muthoot finance personally मुझे बहुत पसंद है। यहाँ पे आप कह सकते हैं गोल्ड लोन से रिलेटेड ये कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाते हैं। एंड जैसे आपको पता ही है कि फाइनेंस की रिक्वायरमेंट हर किसी को पड़ती ही पड़ती है, एंड गोल्ड एक ऐसी चीज़ है दोस्तों, हर किसी के घर में आपको गोल्ड तो देख, ज़रूर देखने को मिल जाएगा। क्योंकि इंडिया की बात करें, देखिए बाहर की अगर हम बात करें ना, भारत देश के बाहर की, तो वहाँ पे गोल्ड को एज अ इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए यहाँ पे कंसिडर किया जाता है। बट इंडिया में बात करें तो मैंने इसके पहले भी आपको कहा है, हाँ रिलीजियस पर्पस की बात करें, शादी की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, किसी का बर्थ होता है तो उस वक्त भी देखा गया तो गोल्ड खरीदा जाता है, अलग अलग चीज़ों एंड इन्वेस्टमेंट तो है ही है। तो इस चीज़ के चलते हमेशा घर में गोल्ड तो यहाँ पे पाया जाता है। एंड इमरजेंसी की भी अगर हम लोग बात करें, अगर आपको लोन चाहिए तो डायरेक्टली लोन मिलना मुश्किल हो जाता है। सो सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या होता है, हाँ गोल्ड आप गिरवी रखिए एंड लोन लीजिए, तो इसका एक फ़ायदा इस कंपनी को यहाँ पे बहुत मिलता है। हाँ आप ये ज़रूर कह सकते हो कि बैंक में भी ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है, बट मुथूट फाइनेंस का स्पेसिफिकली ये बिजनेस ही इसी से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल जाता है। तो ये स्पेसिफिकली और अलग अलग टाइप के ऑप्शंस एंड सर्विसेज आप लोगों को प्रोवाइड यहाँ पे करते हैं। सो मुथूट फाइनेंस अगर देखा कि ये भी पचास हज़ार करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी है, पाँच साल में इसने भी बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए। नेट रिटर्न्स देखिए कितने, वन एट्टी परसेंट। ऑब्वियसली हम लोग पिछले रिटर्न्स के हिसाब से फ्यूचर का गारंटी नहीं दे सकते, ठीक है, बट फिर भी अगर देखा गया तो एक डिसेंट रिटर्न्स रहते एंड बीच में कंपनी बहुत नीचे आई थी, धीमे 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 करके थोड़ी सी रिकवरी यहाँ पे हो रही है। सो अगर आप चाहो तो इसको भी स्टडी कर सकते हो। यहाँ पे पचहत्तर परसेंट के आसपास की शेयर होल्डिंग होनी चाहिए, तो उसमें से सेवेंटी थ्री परसेंट प्रमोटर के पास है, बचा कितना पच्चीस परसेंट, उसमें भी आठ नौ परसेंट एफ I S, तेरह पौने चौदह परसेंट डी I S, बचा कितना केवल चार पाँच परसेंट वही पब्लिक के पास है। सो डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि यहाँ पे पब्लिक के पास ज़्यादा शेयर खरीदने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। इंस्टीट्यूशंस एंड प्रमोटर ही अपने पास माल दबा कर यहाँ पे बैठ जाते हैं। सो ज़रूर उस हिसाब से आप चाहो तो मुथूट फाइनेंस को थोड़ा बहुत स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो इन्फो एज, यस नौकरी की अगर हम लोग बात करें, ये भी कमाल की कंपनी है, ठीक है। देखिए जब भी कोई स्टॉक रॉकेट की तरह भागता है ना, उसका एक कूलिंग पीरियड आ जाता है। कूलिंग पीरियड मतलब क्या कि अगर मैं आपको बोलूँ कि भागो, आप जोरदार भागोगे भागोगे भागोगे, एकदम एक टाइम के बाद आपकी सांस फूल जाएगी, तो वैसे उसके बाद आपकी स्पीड कैसी, रफ्तार कैसी भागने की कम हो जाएगी, ठीक है। वैसे Stock Market में भी यूजुअली आप चाहो तो इस लॉजिक को लगा सकते हो कि एक टाइम के बाद स्टॉक कैसे होते हैं, बहुत अच्छे रिटर्न्स देने के बाद रुक जाते हैं। सो वही चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है। आप चाहो आज पॉलीकैब की बात करो, जेनटेक की बात करो, ठीक है, या फिर वी बी एल की बात करो, ए पी एल अपोलो की बात, ऐसे बहुत सारे स्टॉक है, उनमें भी ये पीरियड हम लोग को कूलिंग ऑफ वाला देखने को मिलने वाला है। सो इस पीरियड में क्या हो जाता है कि यस, जो लोग यहाँ पे टॉप पे खरीदते ऐसे रैंडमली फिर वो चले जाते हैं करके, ठीक है। तो इन्फो एज की अगर हम लोग बात करें नौकरी, ये भी कमाल की कंपनी है, शानदार कंपनी, आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो। आईटी सेक्टर से ही इनका हम लोग को बिजनेस देखने को आप मिल जाता है। जीवन साथी डॉट कॉम की बात करें, नाइन्टी नाइन एकर्स की डॉट कॉम की बात करें, शिक्षा डॉट कॉम की बात करें, ठीक है, ऐसे बहुत सारे बिजनेसेस हम लोग को इनके देखने को यहाँ पे मिल जाती है। नौकरी डॉट कॉम तो इनके नाम ही आ जाता है। सो इन्फो एज में बीच में इशू क्या हुआ था, इशू मतलब जोमेटो। सो जोमेटो आप सभी लोगों को पता है, इन्फो एज में इनका बहुत बड़ा मतलब, अ, शेयर होल्डर्स है। एंड अगर आप, अ, जोमेटो का शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक करोगे पब्लिक में जाके, तो आपको इन्फो एज का नाम भी देखने को मिल जाएगा। सो जोमेटो के शेयर ज़बरदस्त गिरते हुए देखने को मिले थे, तो एक इंपैक्ट हम लोग को इन्फो एज के ऊपर बार बार देखने को मिलता था। पॉलीकैब, अ, पॉलीकैब की बात करो, माफ़ कीजिएगा, पॉलिसी बाजार की भी अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे भी इन्फो एज का हम लोग को नाम देखने को मिलता था। तो इस चीज़ के चलते ये थोड़ा बहुत बीच में रुकते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। मार्केट को क्या चाहिए, एक छोटा सा बहाना चाहिए, तो इस चीज़ के चलते ये सारी चीज़ें यहाँ पे चलती है। सो अगर आप चाहो तो नौकरी यानी इन्फो एज को भी स्टडी कर सकते हो, ये भी डिसेंट टाइप की कंपनी है। देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों, जो मैंने शुरुआत में बोला ना हादसा हुआ था करके, तो यस लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज के साथ हम लोग को बहुत बड़ा हादसा होते हुए देखने को मिला था। अभी बात करें S B I life insurance या फिर H D F C life insurance, तो ये कंपनियां है कैसी, दोनों कमाल की कंपनी है, बट खबर ही ऐसी आ गई। कौन सी खबर, तो आपको याद होगा बजट में टोटली आउट ऑफ सिलेबस, किसी ने सोचा भी नहीं था, वरना एक अंदाज़ा होता है मार्केट को ये बुरी खबर आ सकती है, ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है। तो सरकार ने नया टैक्स रिजिम लेकर आ गए एंड उसमें बोल दिया कि आप नए टैक्स रिजिम के साथ अगर जाते हो तो आपको ये जो चैप्टर सिक्स इसके जो बेनिफिट्स रहते हैं, ठीक है, एट्टी सी डी ई अलग अलग जो जो कुछ है, रहते हैं, सो आपको बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे, ठीक है, अगर आप नए टैक्स रिजिम के हिसाब से जाते हो तो। And H D F C life की बात करें, एस बी आई लाइफ की बात करें, बहुत सारे लोग ये लाइफ इंश्योरेंस इसीलिए लेते थे कि हमें टैक्स में कुछ बेनिफिट्स मिल जाए करके, जो कि देखा गया तो गलत है, क्योंकि इंश्योरेंस कुछ हद तक आप लोगों को चाहिए ही चाहिए, ये एक अपने लाइफ के सेफ्टी के लिए होता है। सो इस चीज़ के चलते जैसे खबर आई थी, आपको याद ही होगा, साल भर का डेटा अगर आप चेक करोगे, ये देखिए जोरदार क्रैश देखने को मिलेगा। ये फेब मंथ ही है, एकदम रॉकेट की तरह गिरे थे इंश्योरेंस कंपनियां। ये अकेला नहीं गिरा था, सब कुछ अगर आप इंटर सेगमेंट में ही देखोगे तो एक बड़ा झटका यहाँ पे लगा था। अभी उस सदमे से निकलने के लिए इनको इतना टाइम लग गया। कंपनियाँ बुरी नहीं, अभी है ही एक्सटर्नल इशू, ठीक है, क्योंकि आप S B I life insurance का बिजनेस करो या फिर आप H D F C life का करो, आप आई सी आई सी आई प्रू का करो या फिर बजाज का कर लो, सबको ये झटका लगा था, ठीक है। तो हम कह सकते हैं H D F C life इस झटके से बहुत अच्छी तरीके से उभरते हुए आगे बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड एस बी आई लाइफ की बात करें तो येस, ये भी अभी हम लोग को कम बैक करते हुए देखने को मिल चुका है, ठीक है। सो ये भी अगर देखा गया, ये कोई कंपनियाँ ख़राब कंपनियाँ नहीं है, बट शेयर मार्केट में दोस्तों ये एक बहुत बड़ा लेसन है कि इवन दो आपकी कंपनी सरकारी कंपनी नहीं भी है, फिर भी उसके ऊपर सरकार का कोई भी डिसीजन डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्टली इंपैक्ट करवा सकता है। अभी डेल्टा कॉर्प कौन सी सरकारी कंपनी है, बट फिर भी उसके शेयर में क्रैश तो आ ही गया। क्यों? क्योंकि वो गेमिंग इंडस्ट्री की अगर हम लोग बात करें, कैसिनोज की बात करें, गैम्बलिंग की बात करें, अट्ठाईस परसेंट का जीएसटी लग दिया, तो इस चीज़ के चलते गिरावट होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। सो बताने का मकसद क्या है कि एच डी एफ सी लाइफ, अगर आप मेरे पुराने वीडियोस देखोगे तो येस, मैं तीन स्टॉक्स बोलता था कि ये हज़ार के ऊपर जा सकते हैं। उसमें से एक हुआ करता था I C I C I bank. So I C I C I bank ने बीच में हज़ार टच किया। देन एक होता करता था टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट, तो वो भी अगर देखा गया तो हज़ार के रास्ते पे तो चल रहा है, बट अभी तक टच नहीं हुआ है, उसकी भी रफ्तार धीमी है। एंड एक और कंपनी हुआ करती थी जिसका नाम है H D F C life, हुआ करती थी मतलब आज भी है, बट हाँ बीच में सडनली हादसा हम लोग को देखने को मिला, तो उस सदमे से अभी रिकवर होते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये भी, क्योंकि ये कंपनियाँ कोई ख़राब कंपनियाँ नहीं है and H D F C group से बिलोंग करती है, सो इसीलिए आप चाहो तो इनको भी स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। बट हाँ हम कह सकते हैं कि बहुत ही स्लो पेस के साथ अभी ये कंपनियां धीमे धीमे चलती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे एक और इंश्योरेंस वाली कंपनी है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड, यस, जिसको आप चाहो तो जनरल इंश्योरेंस के नाम से भी जान सकते हो। इसका भी मार्केट शेयर हम लोग को कमाल का देखने को मिल जाता है जनरल इंश्योरेंस में। सो इस कंपनी को भी चाहो तो आप स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। यूजुअली इन कंपनीज को हम लोग रिपीटेड मोड के ऊपर ज़्यादा कवर यहाँ पे नहीं करते, क्योंकि थोड़ा थोड़ा धीमे धीमे हौले हौले स्टॉक हम लोग को चलते हुए देखने को मिल जाते हैं, बट स्टिल ये कंपनियाँ भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टाइप की कंपनियाँ हैं।
एंड खास करके अगर बात करूँ तो ये अभी के जो थे S B I life and H D F C life, ये तो निफ्टी फिफ्टी वाली कंपनी है। यस, तो ये भी पॉइंट हम लोगों ने यहाँ पे भूलना नहीं चाहिए। मतलब क्या, ये बताने का मकसद क्या होता है इंडेक्स वाली कंपनी है, हाँ, कि अगर कोई इस कंपनी से रिलेटेड इन्वेस्ट करने का अगर कभी प्लान बनेगा तो उसका प्लान होना चाहिए कि पाँच साल में मेरा पैसा डबल होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट। उस हिसाब से अगर आप सोचोगे तो ठीक रहेगा। अगर आप एकदम एक्सट्रीम रिटर्न्स का एक्सपेक्टेशन लेकर चलोगे तो फिर आपको पता ही है फॉर्मूला, हाँ, माइक्रो कैप, स्मॉल कैप, फिर उस सेगमेंट में उस कंपनीज को आप लोगों को तलाश यहाँ पे करना पड़ेगा। सो ठीक है दोस्तों, जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, कुछ ये अलग टाइप के हटके स्टॉक्स थे, उनको भी हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर लिया। ये भी कमाल की कंपनियां हैं, सो आप चाहो तो इनको डिटेल में स्टडी कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।